Hare Krishna. तो आज हम देखने वाले हैं किस तरीके से नरसिम्हा देव ने जब हिरण्यकशिपु को मारा तो जो उनका क्रोध था वो उसके बाद भी चलता ही रहा। उसे देवतागण, ब्रह्मा जी, इवन माता लक्ष्मी भी उनके पास जाने से बहुत डर रही थी और उनके क्रोध को शांत नहीं करा पा रहे थे। तो ब्रह्मा जी ने वहाँ प्रहलाद को बोला कि ये तुम्हारे लिए ही भगवान इस रूप में आए हैं, तुम ही जाके भगवान को शांत कराओ। प्रहलाद बिल्कुल निडर होकर कॉन्फिडेंस में भगवान के सामने गए, उनको प्रणाम किया और भगवान ने उनके सिर पे हाथ रखा। सिर पे हाथ रखने के बाद ही तुरंत उनके हृदय में जो भी ब्रह्म ज्ञान था, जो भी भगवत ज्ञान था, वो सब उजागर हो गया। उसके बाद प्रहलाद महाराज ने बहुत अच्छी स्तुतियाँ वहाँ पे भगवान को करी, प्रार्थनाएं करी, जिसमें से हम टॉप थ्री प्रार्थनाओं को आज आपको बताने वाले हैं। जो पहली प्रार्थना थी उसमें प्रहलाद महाराज ने भगवान से बोला कि लोग तपस्या करते हैं, ज्ञान अर्जित करते हैं, सिद्धियाँ अर्जित करते हैं और बहुत धन ऐश्वर्य इकट्ठा करते हैं, लेकिन इन सब से आपको प्रसन्न करना नामुमकिन है। आपको तो हम सिर्फ शुद्ध भक्ति से प्रसन्न कर सकते हैं। अगर कोई ब्राह्मण हो लेकिन आपका भक्त ना हो तो आप उससे कभी प्रसन्न नहीं होते, उसकी प्रार्थनाओं को कभी स्वीकारते नहीं हैं। लेकिन अगर कोई आपका भक्त हो और वो किसी मलिच्छ के घर में भी पैदा हुआ हो तो आप उसकी प्रार्थनाओं से स्वीकार कर लेते हैं और बहुत प्रसन्न होते हैं। वहाँ प्रहलाद ये भी बोलते हैं कि भगवान को प्रार्थनाओं की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हम लोग प्रार्थना करके खुद लाभान्वित होते हैं, हमारा ही बेनिफिट होता है। दूसरी प्रार्थना है प्रहलाद महाराज की, जिसमें वो कहते हैं कि मेरा परम लक्ष्य तो यही है कि मैं आपके दासों का दास बनना चाहता हूँ। इस जगत में हमको बहुत सारी कठिनाइयाँ आती हैं, लेकिन उस कठिनाइयों से हमें कोई नहीं बचा सकता अगर भगवान की दया हमारे ऊपर ना हो। कहते हैं ना, मारे कृष्णा राखे के, राखे कृष्णा मारे के। तो कृष्णा ने, नरसिम्हा देव ने चाहा किसको? प्रहलाद महाराज को, तो उसे कोई मार नहीं पाया। और भगवान ने चाहा कि हिरण्यकशिपु को मारना है तो उसने बहुत तिगड़म बिठाई थी, बहुत वरदान मांगे थे, लेकिन फिर भी भगवान ने उसको किसी तरीके से तो मार दिया। तो वहाँ पे वो बोलते हैं, हमारे पिता ब्रह्मा जी, देवता, कोई नहीं बचा सकता अगर भगवान किसी को मारना चाहते हैं। तो वो बता रहे हैं वहाँ पे कि मेरे जीवन का बस परम लक्ष्य जो है, मनुष्य जीवन का लक्ष्य है, वो है आपके दासों का दास बनना। देखिए, भगवान को उनके भक्त बहुत प्रिय होते हैं, जो उनके दास होते हैं, और अगर हम उनके दास बन जाएं तो भगवान के हम सबसे ज़्यादा प्रिय बन जाते हैं। इसलिए ही प्रहलाद ने ये प्रार्थनाएं की। तीसरा उनकी जो प्रार्थना थी वो थी कि प्रहलाद उन लोगों को जो पहाड़ियों में जाते हैं, हिमालय में जाते हैं और अपनी मुक्ति के लिए सिर्फ कामना करते हैं, उन लोगों को प्रहलाद ने सर्वोच्च नहीं बताया है। उनसे भी ज़्यादा उन्होंने सर्वोच्च उन लोगों को बताया है जो दूसरे लोगों को कठिनाई में देख के उन्हें भगवान के बारे में बताते हैं। जैसे प्रहलाद स्वयं थे, उन्होंने अपने आसुरिक मित्रों को गुरुकुल में भगवान के बारे में, भगवत भक्ति के, विष्णु भक्ति के बारे में बताया। प्रभुपाद जी भी ऐसी थे, वृंदावन में रह के वो आराम से अपनी भक्ति भजन कर सकते थे, लेकिन फिर भी उन्होंने हार्ट अटैक के बाद भी पूरी दुनिया में जाके भ्रमण किया और सभी को भगवान की भक्ति का प्रचार किया। तो इस तरीके से प्रहलाद महाराज अपनी तीसरी स्तुति में उन लोगों की वंदना करते हैं, उन लोगों को सर्वोच्च बताते हैं जो दूसरों को इस भगवत ज्ञान के बारे में बताते हैं। Hare Krishna. तो इन तीन स्तुतियों को ही हमने यहाँ देखा। वैसे तो बहुत सारी स्तुति हैं इस अध्याय में। अब आखिरी अध्याय में हम लोग देखने वाले हैं प्रहलाद के कुछ गुण, जो कि हम कल देखेंगे। Hare Krishna.